पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग और दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के मंत्री नरेंद्र कश्यप मंत्री ने कहा कि योगी सरकार सबका साथ सबका विकास के सूत्र को लेकर उत्तर प्रदेश के सर्वांगीण विकास के लिए कृत संकल्प है और इसी दृष्टिगत को देखते हुए पिछड़ा वर्ग कल्याण मंत्री और दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग के दायित्व का सफलतापूर्वक निर्वहन किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश के द्वारा योगी सरकार के द्वारा दिव्यांगजनों को मुख्य धारा में जोड़ने के लिए कई योजनाओं के द्वारा सशक्त किया जा रहा है। देखिए सशक्तिकरण विभाग के मंत्री नरेंद्र कश्यप ने ANB NEWS से खास बातचीत में क्या कुछ कहा, आइए हम आपको सुनाते हैं।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कल गाजियाबाद आ रहे हैं। एक कार्यक्रम रखा गया काफ़ी बड़ा, उसके जानकारी के लिए इस वक्त हमारे संग जो भाजपा में मंत्री है नरेंद्र कश्यप जी, उनसे सीधी बात करते हैं। सर, कल मुख्यमंत्री योगी जी आ रहे हैं, आप लोगों की क्या प्लानिंग है, क्या उनको लेकर तैयारी चल रही है?
आ, कल बाईस तारीख को चार बजे उत्तर प्रदेश के बहुत ही यशस्वी माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी का आगमन प्रबुद्ध सम्मेलन कविनगर रामलीला मैदान गाजियाबाद में होने वाला है। मुख्यमंत्री जी का मनोभाव ये रहता है कि जनपद गाजियाबाद के हों या और जिलों के प्रबुद्ध जन जो प्रदेश के विकास की रीढ़ हो सकते हैं, समाज के परिवर्तन का आधार हो सकते हैं, ऐसे बुद्धिजीवियों से, ऐसे प्रबुद्ध जनों से संवाद करके प्रदेश के विकास को गति देना, प्रदेश की व्यवस्थाओं को दुरुस्त करना, इस इन सभी मनोभाव के साथ मुख्यमंत्री जी पूरे प्रदेश में अपना भ्रमण रखते हैं। उसी क्रम में कल का प्रबुद्ध सम्मेलन बहुत सफलता के साथ गाजियाबाद में होने वाला है। माननीय मुख्यमंत्री जी का प्रबुद्ध सम्मेलन में आना, प्रबुद्ध जनों के साथ संवाद करना गाजियाबाद के लिए बहुत ही सुगम और उपयोगी साबित होने वाला है।
सर, क्या कल गाजियाबाद की जनता को जो सरकारी योजना का है, कहीं सुनने में आ रहा है कई करोड़ों की सौगात भी मिलने वाली है, कुछ को मकान मिलने वाला है, इसके बारे में क्या बताओगे?
माननीय मुख्यमंत्री जी का विशेषाधिकार है, कौन कौन सी योजनाएं, कौन कौन सी बातें होंगे तो उस पर तो वही विचार करेंगे, लेकिन चूंकि प्रबुद्ध सम्मेलन है, प्रबुद्ध जनों के बीच संवाद का कार्यक्रम है, तो महत्वपूर्ण है कि गाजियाबाद के प्रबुद्ध जनों के साथ संवाद करना, ताकि प्रदेश के विकास की गति को और तेज किया जा सके।
सपा सरकार के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव कहना कि जैसे कि अब चुनाव आ रहा है और लोकदल का गठबंधन उनके संग होगा कि भाजपा घबराई हुई है कि निगम और मेयर की सीटों में अब जाती हुई दिखाई दे रही है, उसको लेकर भाजपा परेशान है, इसके बारे में क्या कहना है?
श्री अखिलेश यादव जी सुश्री मायावती जी, दोनों ने मिलके अनुभव किया है उत्तर प्रदेश के लोकसभा के चुनाव में, और बड़ी बड़ी घोषणाएं वो करते थे कि भाजपा का सुपड़ा साफ हो जाएगा, भाजपा को कोई सीट नहीं मिलेगी। उसके बाद भी दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी ने चौंसठ सांसद जिता के उत्तर प्रदेश की जनता ने भरपूर आशीर्वाद भारतीय जनता पार्टी को दिया। विधानसभा के चुनाव में श्री अखिलेश यादव जी की घोषणा थी कि चार सौ सीटों पर समाजवादी पार्टी जीतेगी, जो सवा सौ से आगे नहीं बढ़ पाई। अब उनका ये कहना कि भाजपा घबराई है, मैं समझता हूं प्रदेश की जनता बहुत सूझवान है, सब समझते हैं। हाँ, ये जरूर है कि समाजवादी पार्टी अब अपने मुद्दे से हट गई है, विपक्ष की भूमिका से हट गई है। प्रदेश की जनता ने उनको इस योग्य नहीं समझा है कि वो अपोजिशन में भी ठीक से भूमिका निर्वाह कर सकें।
मंत्री जी, एक सवाल हो, क्योंकि आप गाजियाबाद से ही जुड़े हुए हो, गाजियाबाद में ही रहते हो, जैसे गाजियाबाद निगम के चुनाव भी नज़दीक है, सौ वार्ड है, तो कितने सीटों पर दावा करते हो सर आप जीतने?
भारतीय जनता पार्टी गाजियाबाद महानगर में हर बूथ पर सशक्त और मजबूत है। सौ वार्ड नगर निगम के गाजियाबाद में हैं और जब से रामपुर में भारतीय जनता पार्टी को जीत मिली है, जहां समाजवादी पार्टी का जिसे गढ़ कहा जाता था, जब से आजमगढ़ में भारतीय जनता पार्टी का विजय हुआ है, अब ये कहने में कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि गाजियाबाद के सौ में से सौ वार्डों पर भी भारतीय जनता पार्टी की विजय का पताका फहराया जा सकता।
मंत्री जी, गाजियाबाद में जैसे कल मुख्यमंत्री आ रही है, जनता को क्या संदेश देना चाहो, कार्यकर्ताओं को क्या संदेश देना चाहोगे, कितनी पब्लिक सर वहाँ पे आ रही है?
ये कल का आयोजन प्रबुद्ध सम्मेलन है, कोई बड़ी रैली या आम जन का कार्यक्रम नहीं है। लिमिटेड प्रबुद्ध जनों को बुलाया गया है, लेकिन फिर भी मैं गाजियाबाद वासियों को ये आग्रह करूंगा कि माननीय मुख्यमंत्री जी का तप तपस्या और जो काम करने की शैली है उसका समर्थन करें, उनको सपोर्ट करें, ताकि उत्तर प्रदेश विकास की गति को और बढ़ा सके। धन्यवाद।
ये थे उत्तर प्रदेश के ए, मंत्री हमारे संग नरेंद्र कश्यप जी। इनका साफ तरह से कहना है कि कार्यकर्ता में काफ़ी जोश है। जो बहन जी बसपा की प्रमुख पूर्व मुख्यमंत्री मायावती, अखिलेश यादव जी थे, उन्होंने पहले भी गठबंधन करके देख लिया। इनका सीधा तौर पे कहना है कि भाजपा को जनता पसंद कर रही है, इसी से घबरा कर वह उल्टे सीधे बयान दे रहे हैं। और मुख्यमंत्री की सुरक्षा को लेकर भी यहाँ पे गाजियाबाद में चप्पे चप्पे पे पुलिस के काफ़ी इंतजाम किए गए हैं। गाजियाबाद से कैमरा पर्सन ऋतिक के संग मैं Parveen Arora, A N B news के लिए।